हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel life with happiness में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं देखिए आपके लेके ले आया हूँ मेथी के पराठे। जी हाँ दोस्तों, सर्दियों का मौसम चालू हो गया है और जो मेथी है वह भी जो है बाज़ार में आना शुरू हो गई है। तो इस वीडियो में दोस्तों देखेंगे अपन कि किस प्रकार से जो है अपन घर पर जो है मेथी के पराठे जो है बना सकते हैं और ये दिखने में भी लजीज होते हैं और खाने में भी जो है बहुत ही अच्छे लजीज होते हैं। और सर्दियों का जो है एक तरीके से जो है खाने का जो है वह आनंद अपने आप में अलग ही रहता है। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए, आप जो है बाज़ार में इस प्रकार की जो है मेथी मिलती है, जो है वहाँ पर जो है पुली में उसको जो है करके देते हैं। तो आपको वन बाय वन जो है इस प्रकार से जो है पत्तों को जो है तोड़ लेना है, क्योंकि नीचे जो कई बार इसमें मिट्टी वगैरह भी आने के रहता है। तो वन बाय वन एक एक करके जो है अपन जो है इस प्रकार से मेथी को जो है अलग कर लेते हैं। ये देखिए, केवल जो पत्ते थे वो अपन ने अलग कर लिए हैं। साथ में जो है आप जो है इसमें थोड़ा धनिया है वो भी ले सकते हैं, ताकि उसमें से जो खुशबू आए और वो जो है स्वाद को और बढ़ाती भी है। मेथी जो है हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक है और जो हरी मेथी है वह तो जो एक तरीके से फाइबर का काम भी करती है और जो शरीर के जो है काफ़ी सारे जो पोषक तत्व हैं उनको प्रदान करती है। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए, हमने थोड़ी हरी मिर्च और साथ में जो मेथी के जो पत्ते अपन ने तोड़ लिए थे वो, और साथ में थोड़ा सा हरा धनिया, और अब जो है आटा लिया है। आटे में अपन ने नमक, उसके साथ में मिर्ची, हल्की सी मिर्ची ऐड कर ली है, थोड़ी हल्दी भी इसमें ऐड कर ली है। मिर्ची और हल्दी जो है आप अपने स्वाद के अनुसार जो है इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन उससे जो रंग भी अच्छा आता है और दिखने में भी काफ़ी अच्छे रहते हैं। और थोड़ी सी अजवाइन है वो भी मिक्स कर लेंगे। ये सारी चीज़ें जो हमारे शरीर के लिए जो है काफ़ी लाभदायक है और यह जो है पराठों का जो है स्वाद भी बढ़ाती है। तो दोस्तों देखिए, अपन ने हरा धनिया ऐड किया है और अब जो मेथी के पन्ने जो तोड़े थे वो और जो हरा धनिया था, ये सभी जो है अपन ने इस आटे में ऐड कर लिया है। सारी चीज़ें आपने वन बाय वन देख ली होगी इसमें। और इस प्रकार से जो है आटे को अपने को लगा लेना है। देखिए मेथी के जो पत्ते हैं इसमें अच्छे से जो गोंदने आ गए हैं, मिक्स हो गए हैं। और पूरा जो मसाला था, मिर्ची, हल्दी और ये, और अब जो है अपने को सामान्य प्रकार से जिस प्रकार से रोटी बेलते हैं उसी प्रकार से इसको धीरे धीरे बेलते रहना है। और सामान्य पराठे जैसे बनाते हैं आप चाहें तो घी में या तेल में भी बना सकते हैं, जैसा आपको उचित लगे। और कुछ जो होते हैं मेथी के पराठे बनाते हैं वो तलमा भी बनाते हैं, लेकिन उसमें काफ़ी ज़्यादा तेल जो है सोखते हैं। तो इसमें जो है हमने देखी है हल्का सा जो इस प्रकार से घी लगा लिया है इसमें। और उसको जो है इस प्रकार से जैसे नॉर्मल पराठे अपन बनाते हैं, उसी प्रकार से आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं, आप चाहें तो तिकोने भी बना सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। बच्चों को जो है ज़्यादातर जो है तिकोने पसंद आते हैं और बड़े तो हैं, चाहे तिकोने हो चाहे गोल हो, कोई से भी हो, कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन बच्चों को जो है तिकोने पराठे जो हैं दिखने में भी ठीक रहते हैं और उनको जो है अच्छे भी लगते हैं खाने में भी। और देखिए हमने तिकोना भी बनाया है, गोल भी बना रहे हैं अब। इस प्रकार से जो है अलग अलग जो है जैसा आपको पसंद आए उस प्रकार से आप जो है यहाँ पर पराठे बना सकते हैं। और इनको जो है गैस की आंच पर जो है धीमी आंच पर आसानी से धीरे धीरे इनको सेक लेवें ताकि जो यह जले नहीं। और दोस्तों चूँकि इसमें जो है हरी मेथी है तो इसमें जो है काफ़ी सारा जो है धुआँ भी आपका जो है किचन में हल्का सा उठता है, क्योंकि जिस प्रकार से धीरे धीरे इनको सेकते हैं तो पराठों को अपने को पता ही है कि जो घी या तेल जो भी होता है वह जो है अग्नि के साथ में जब हल्का हल्का सा वो गर्म होता है तो उसमें से धुआँ निकलता है। और इस प्रकार से देखिए पराठे जो है हमने सेक लिए हैं और देखिए इनका कलर और इनका जो है एकदम से जो है खाने की जो है लालसा भर जो हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, सर्दियों में जो है खाने पीने की चीज़ों का जो है अलग ही आनंद रहता है, क्योंकि कई प्रकार की जो है अलग अलग सब्जियाँ और इसके प्रकार जो है व्यंजन जो है बनने में आते हैं। और इस प्रकार से देखिए वन बाय वन करके आप जो है पराठों को जो है सेकते जाएं और आसानी से जो है घर बैठे इस लजीज व्यंजन को जो है आप एक तरीके से इसका लुत्फ़ ले सकते हैं। और मेथी जो है जैसा कि मैंने शुरू में बताया था वीडियो के कि हमारे शरीर में जो है काफ़ी सारे मिनरल्स और उनकी जो है प्रतिपूर्ति करती है और साथ ही जो यह है शरीर के जो है विभिन्न भागों के लिए जो है यह लाभदायक है। इसमें फ़ाइबर होता है, इसके अलावा जो मिनरल्स होते हैं मैंगनीज़ वगैरह वह भी काफ़ी प्रचुर मात्रा में जो है पाए जाते हैं। साथ ही जो मेथी है, सूखी मेथी जो होती है वह तो जो हड्डियों के लिए भी मजबूत होती है, साथ ही बालों वगैरह इनके लिए भी जो है काफ़ी अच्छी होती है। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए हमने जो है पूरी एक जो है आप देख सकते हैं इमारत बना दी है पहाड़ पराठों की, देखिए। और सारे पराठे जो है तिकोने हैं, बच्चों के लिए भी और बड़े भी। और इस प्रकार से जो देखिए आप जो है इनको लुत्फ़ ले सकते हैं। अभी जो है थाली में हमने जो है मेथी का पराठा रख दिया है, साथ में जो सब्जी और इसके अलावा आलू की सब्जी है, साथ में आप सॉस वगैरह के साथ भी जो है बच्चे सॉस के साथ जो है खाना पसंद करते हैं। तो इस प्रकार से आप जो है दोस्तों और हरी मिर्च भी आप जो है लुत्फ़ उठा सकते हैं, चाहे तो आप कच्ची का सेवन करें, चाहे इनको भी तल सकते हैं। तो इस वीडियो में आपने देखा मेथी के पराठे। आशा आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।